खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और एबिपी न्यूस को सब्सक्राइब कीज़ें जब आज उन्होंने यूपी में उपचुनाव अकेले लडने का एलान किया तो उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव और डिंपल यादव से सुख दुख का रिष्टा बना रहेगा लेकिन राजनितिक रिष्टा हम निभाय नहीं पाएंगे उसे जोड़े रखना थोड़ा न भी 12 जन्वरी को जो रिष्टा अकिलेश यादव के साथ मायावती ने कायम किया था वो राजनितिक रिष्टा था मौका परस्त राजनीती वाला रिष्टा था हम इसे मौका परस्ती वाली राजनीती क्यों कह रहे हैं आपको आगे रुपोर्ट में जानने को मिलेगी लेक लिकिन आपको इस रुपोर्ट को देखने से पहले जान लेना चाहिए कि जो भी नतीजे आए हैं जो भी आकड़े आए हैं उसको हमने बहुत गहन तरीके से उसकी परताल की है उसे समझा है उसे जाना है और उसके बाद ये शब्द मौका परस्त निकल कर आया है जी हां ये सा अरे के सारे आकड़े जब हमने खंगाले तब जाकर ये साबित करने में काम्याबी हासिल होगी और आप भी देख पाएंगे कि कैसे ये गठबंदन जो है वो सिर्फ और सिर्फ मौका परस्ती का गठबंदन था और इस एलान के साथ ही एक बार फिर ये साबित हो गया कि राजनीती में मायवती का कोई सगा नहीं वो सिर्फ मौके और फाइदे की राजनीती करती है जब तक फाइदा देखे तब तक संग रहती है वरना अलग होने के पचास बहाने ढूंड लेती जैसे इस बात अखिलेश की समाजबादी पार्टी से अलग होने का ये बहाना सोचने की बात ये है कि मायवती जो तर्क दे रही है उनमें कितना दम है क्योंकि अगर नतीजों और आखनों पर जाएं तो साफ दिख रहा है कि यूपी में ब्यस्पी को फाइदा हुआ है जो मायवती 2014 में अपना खाता भी नहीं खोल पाई थी उनकी पार्टी को इस लोकसभा चुनाओं में 10 सीटे मिलने तो तो मायवती अगर 0 से 10 पर पहुँची है तो वो इसी लिए क्योंकि इस बार उनका स्पी से गटबंधन था इस समझने के लिए उन 10 सीटों के समीकरणों को देखिए जो ब्यस्पी ने जीदी सहरनपूर सीट पर मायवती का अपना वोट बैंक यानि सी आबादी सिर्फ 22 प्रतिशत है जबके मुसलिम आबादी करीब 42 पीजदी और यादव 2 परसें इस 66 परसेंट में ब्यस्पी उम्मीदबार को मिले 42 प्रतिशत नगीना में सी 21 परसेंट मुसलिम 42.5 प्रतिशत यादव 1.5 प्रतिशत और इस 65 प्रतिशत में से ब्यस्पी को मिले 56 प्रतिशत वोट इसी तरह अमरुहा को देखिए जहां सिर्फ 18 प्रतिशत सी पर प्रतिशत SC, 10 फीजदी मुस्लिम और 21 प्रतिशत यादव है और मायवती के उम्मीदवार को वोट मिले 51 प्रतिशत जौनपुर में 22 प्रतिशत SC, 11 परसंट मुस्लिम और 18 फीजदी यादव, PSP को मिले 50-20 वोट और अलगभग यही पैटर्न PSP की जीती बाकी 5 सीटों पर भी दिखता है, मतलब साफ है कि हर सीट पर मायवती को अपने कोर वोट वैंक से दोगुने तिखुने वोट इसी लिए मिले क्योंकि अखिलेश उनके साथ लेकिन मायवती यह मानने को तयार नहीं है, कि इस चुनाओं में सप्पा का बेश बोट अर्थात यादव समाज अपने यादव बहुले सीटों पर भी सप्पा के साथ पूरी मजबूती के साथ ठिका हुआ नहीं रह सका है, अर्थात अंदर अंदर ना जाने किस बात की नराजगी के तहर सप्पा के मजबूत उमीदवारों को भी हरा दिया है, तो ऐसे में, खास कर कन्नोज में, स्री मती डिमपल यादव, बदाईयों में स्री धर्मेंदर यादव, फिरोजाबाद में स्री राम गुपाल यादव के बेटे का भी हर जाना तो ऐसा है, जो अब हमें बहुत कुछ सोचने पर मजबूर करता है. मायवती ये जताना चाहती हैं कि अखिलेश अपने परिवार के लोगों को नहीं जिता पाए, तो बीएसपी को कहां से जिताएंगे, लेकिन मायवती के स्तर्क का जवाब भी चुनाव के नतीजों में ही छिपा है. जौनपूर, घासिपूर, श्रावस्ती, लालगंज और घोसी यादो बहुल सीटे हैं. इन सभी पर बीएसपी को जीता है. सहरनपूर, अमरोहा, नगीना और विजनौर मुसलिम बहुल सीटे हैं. इन पर भी बीएसपी जीता है. ये जीत कैसे संभव थी अगर बीएसपी क समाजबादी पार्टी के वोट ट्रांसपर नहीं होता है. की होगी जिसके आधार पर संभवतावनों ने ये ब्यान दिया हो. यूपी की 17 सुरक्षित सीटों में से बीएसपी ने साथ पर चुनाव लड़ा और सिर्फ दो जीत पाई. समाजबादी पार्टी के उमीदबार 10 सीटों पर खड़े हुए एक भी नहीं जीत पाई. तो क्यों न माना जाए कि मायवती जिन दलित वोटों को अपना मानती हैं वो भी समाजबादी पार्टी को ट्रांसफर नहीं हुए. यानि सच यह है कि बीएसपी का अपना वोट बैंक भी किसक रहा है फिर भी वो दूसरों को नसीहत और धमकी देने में लगी है. जदी हमें लगेगा कि सप्पा पर्मुक अपने राजनितिक कारियों को करने के साथ साथ अपने लोगों को मिश्णरी बनाने में काम्याब हो जाते हैं तो फिर हम लोग ज़ूर आगे भी मिलकर साथ में चलेंगे. और अगर वे किसी कारणवस इस काम में सफल नहीं हो पाते हैं तो फिर हम लोगों का अकेले ही चलना ज़्यादा बहतर होगा. और जब गठवंदन के चुनाओं में है इन्यूक चुनाओं में तो हम अपनी समाजवादी पार्टी की तयारी खरेंगे. समाजवादी पार्टी भी 11 सीटों पर पार्टी से राय मश्वा करकर अकेले लड़ेगी उसका विचार हम लोग कर लेंगे बहुत जल्दी. अबी कहपाना मुश्किल है हम अपने लीडर से सभी से राय मश्वा करेंगे उसके बाद फैसा लेंगे और अगर रास्ते अलग लग हैं तो उसका भी स्वागत और बढ़ा ही सब लोगों को. तो इस तरह से चुनाव नतीज़ों के सिर्फ बारह दिनों के बाद ही अखिलेश और मायवती के गडबंधन की तेरवी हो गए और अगर आपको याद हो तो चुनाव नतीज़े आने के काफी पहले प्रधानमंत्री मोदी ने इसकी भविश्यमानी कर दी दिदी. कहा रहीम कैसे निवे? बेर केर के संग. इनकी एक्सपारी डेट 23 तारिक शाम को पक्की है. 23 को नतीज़ा आएगा एक दूसरे के कपड़े फाड़ देंगे. ये देश जादपात की राज़नती से बहुत आगे बढ़ चुका है. ये बात लोग चुनाव के नतीज़ों से बिलकुल क्लियर हो जाती है. मायवती जिसे अपना वोट बैंक मानती है ना, उसी अनुसूचे जाती के करीब 34 फीसद लोगों ने बीजेपी को वोट दिया है OBC पर भी आप जानते कई अलग-अलग पार्टिया अपना अपना दावा ठोकती है और उसी OBC के 45 फीसद लोगों ने बीजेपी को इस बार अपनी पसंद बनाया है. मायवती ये समझ नहीं पा रही है कि भारत की राजनीती अब बहुत तेजी से बदल गई है. वो धर्म प आपको पता है कि मैं किसको सपोर्ट करूँगा और मैंने पहले भी कहा और आज फिर कहता हूँ कि उत्तर परदेश ने हमेशा परधान मंतरी दिया है और हमें खुशी होगी कि उत्तर परदेश से फिर एक परधान मंतरी बने. याद कीजिए इसी साल 12 जन्वरी को जब अखिलेश से प्रधानमंत्री पत्खे उम्मीद्वार को लेकर सवाल पूछा गया तो जबाब पर मायवती कैसे मुस्कुरा रही थी साफ है जिन हसरतों को पूरा करने के लिए मायवती ने समाजवादी पार्टी से 24 साल पुरानी दुश्मनी भुला दी वो एक जटके में टूटके एसपी बीएसपी के साथ आने के सारे समीकरण धरे के धरे रहते क्योंकि मोदी ने इस चुनाओं में जातियों के चाल में फसी राजनीती को ही पलट किया अब 21 सी सबी में भारत में एक जाती है गरीब भारत की एक जाती है गरीब और दूसरी जाती है देश को गरीबी से मुप्त कराने के लिए कुछ न कुछ अपना योगदान देने वालों की 2014 से पहले तर उत्तर प्रदेश में जातियों के सहारे कभी समाजवादी पार्टी तो कभी बहुजन समाजपार्टी सत्य हथी आते रहे 2014 लोगसभा चुनाव में जब बीजेपी ने 80 में से 71 सीते जीती तो ये दोनों पार्टियां ओधे मुग गिर बढ़ा उससे सबख लेते हुए इस बार स्पी बीएसपी ने जातियों का समीकरण चलाया और हाथ में लाया लेकिन अंक गणित काम नहीं आया चाहे वो 2014 हो 2017 हो या 2019 हो हो देश के राजनिति की विश्णे सको को मानना होगा कि एरिथमेटिक के आगे भी केमेस्ट्री होती है आदर सो और संकल्पों की जो केमेस्ट्री है ये कभी कभी सारे गुणा भाग सारे अंक गणित को निरफ्स्त कर देती है पराजित कर देती है और इस बार अंक गणित को केमेस्ट्री ने पराजित किया है उत्तर प्रदेश में बीजेपी को 80 में से 62 सीटे मिली है और इसके पीछे वज़ा ये थी कि बीजेपी को हर जाती का वोट मिले यादवों को छोड़ने तो अन्य पिश्डे वर्गों का 72 फीजदी वोट बीजेपी को गया यादवों के भी 23 फीजदी वोट BJP को मिले जाटवों को छोड़ कर अनुसूचित जाति के बाकी वोटों में से 48 फीजदी BJP के खाते में गया PSP के वोट बेंक माने जाने वाले जाटवों के भी 17 फीजदी लोगों ने BJP को वोट दिया कुर्मी कोईरी का 80% बोट बीजेपी को मिला यानि बीजेपी ने अखिलेश और मायवती दोनों के बोट बैंक में सेध लगाई और यही चोट मायवती सहन नहीं कर पा रही है बीजेपी का बेस बोट वे सपा का अपना बेस बोट जुड़ने के बाद फिर इन सबको कते भी हरना नहीं चाहिए था इनकी हार का हमारी पार्टी को भी बहुत ज़्यादा दुख है मायवती इसलिए दुखी है क्योंकि जब उन्होंने महागटबंधन में शामिल होने का फैसला किया था तो उनके दिमाग में सिर्फ और सिर्फ जाती का घणित चल रहा था यूपी में OBC 42 से 45 पीज़दी है जिन्में से यादव 10 प्रतिशत है अनुसूचित जाती के आबादी करीब 22 पीज़दी है और मुसलिम 19 प्रतिशत है यानि मायवती मान कर चल रही थी कि अगर 10 प्रतिशत यादव 22 पीज़दी अनुसूचित जाती और 19 पीज़दी मुसलिमों के वोट भी मिल गए तो वो यूपी में अपनी खोई हुई जमीन वापस पाले गए लेकिन नतीजे बताते हैं कि मायवती ये भूल गई कि नरेंद्र मोदी ने जाती की राजनीती को खत्म कर दिया है मोदी अपनी योजनाओं के जरीए गरीबों के घर तक पहुँचे जातियों के बंधन को तोड़ दिया और नतीजा ये हुआ कि अब यूपी में कोई भी जाती किसी पार्टी का बोट बैक नहीं है मायवती जितनी जल्दी ये बात समझ लेंगी उतना उनके लिए बहतर होगा बड़ा अजीब इत्तिफाक है ना दो जून याद कीजिए 1995 गेस्ट हाउस कान जब हुआ वो ऐसी राजनिति घटना थी जिसने बीएसपी और समाजवादी पार्टी को एक दूसरे का जानी दुश्मन बना दिया लेकिन 25 साल बाद मोदी को हराने के लिए मायवती और अखिलेश यादव फ्रंट फूट पर आए खूब खेले फ्रंट फूट पर खेले लेकिन उसके बाद ये भी इत्तफाक है कि दो जून के बाद मायवती ने अखिलेश यादव की पार्टी यानि समाजवादी पार्टी से अलग होने की प्लानिंग शिरू कर दी तो क्या ये मान लिया जाए कि मायवती ने अखिलेश यादव की पार्टी समाजवादी पार्टी से मायवती ने मुलायम सिंग यादव से मायवती ने तमाम समाजवादी पार्टी के कारिकरताओं से वो जो 1995 में हुआ था उसका बदला लिया इसमें कोई संदे नहीं है कि जब से BSP वे सप्पा का गडबंदन हुआ है तो तब से खास कर सप्पा परमुक स्री अखलेस यादव वे उनकी पत्री स्री मति डिंपल यादव बे मुझे पूरे दिल से मैं पूरे आदर समान से अपना बड़ा वे आदर समान कर मेरी बहुत इ जग करते हैं और मैंने भी उनको अपने सभी पुराने गिल्ले सिक्वों को भुलाकर व्यापक देश वे जनहित में तथा अपने बड़े होने के नाते भी उसी हिसाब से उनको अपने खुद के परिवार की तरह ही पूरा-पूरा आदर समान भी दिया है और हमारे ये रिष्टे केवल अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए ही नहीं बने हैं बलकि ये रिष्टे आगे भी हर सुद्दुख की घड़ी में हमेशा ऐसे ही बने रहेंगे आगे क्या होगा ये तो कोई नहीं जानता लेकिन पीछे क्या क्या हुआ ये सब जानता है मायवती ने आज जब समाजवादी पार्टी से अपना रिष्टा तोड़ा तो उनकी जुबान पर ये सच आही गया ये गड़्बंधन दरसल राजनितिक स्वार्थ के लिए बना थै हमारे ये रिष्टे केवल अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए ही नहीं बने हैं राजनितिक स्वार्थी मायवती का इतिहास रहा है 1993 से लेकर अब तक मायवती यही करती रही है 1992 में अयुद्धा में विवादे तिठाचा ढहने के वाद देश में BJP की लहर थे तब BSP के मुख्या काशी राम ने मुलायम से हाथ मिलाया मिले मुलायम काशी राम हवा में उड़ गए जैश्री राम के नारों के बीच 1993 में पहली बार SP-BSP ने मिलकर चुनाव रड़ा उस गटबंधन की सरकार बनी मुलायम सिंग यूपी के मुख्यमंत्री बने लेकिन मायवती से जादा लंबे समयता कि ये देखा नहीं गया एक जून 1995 को वो मुलायम सरकार से समर्थन वापस लेने की तयारी करने लगी जिसकी भनक मुलायम सिंग को लग गए और उसके बाद ही दो जून को लखनों में वो गेस्ट हाउस कान्ड हुआ जिसके बाद SP-BSP के रास्ते अलग हो गए लेकिन मायवती अगरे ही दिन यानी 3 जून 1995 को वीजेपी के समर्थन से UP के मुख्यमंत्री बन लेगा दो साल बाद 1997 में मायवती ने मुख्यमंत्री बनने के लिए फिर वीजेपी का साथ लिया तैह हुआ कि 6-6 महीने में दोनों के मुख्यमंत्री बनेगा मायवती ने अपने छे महीने पूरे करने के बाद से कल्यान सिंग के लिए परिशानिया खड़ी करनी शुरू करते हैं और आखिरकार वीजेपी सरकार से समर्थन बापस ले लिया मायवती के धोके की ये कहानी सिर्फ यूपी तक सेमित नहीं है 1999 में मायवती ने अटल बिहारी वाजपी के सरकार के विश्वास प्रस्ताव के समर्थन का भरुसा दिया लेकिन बहस शुरू होते ही वो उसके खिलाफ हो गई 2008 में उन्होंने अचानक केंदर की मनमोहन सरकार से समर्थन वापस ले लिया और अब समाजवादी पार्टी से अलग होकर एक बार फिर मायवती ने अपना असली रंग दिखा दिया है 23 मही को नतीजे आए और मोदी के हक में जब जबर्दस फैसला आया तो सोशल मीडिया पर एक बात बहुत जोरो शोरो से चलने लगी जात पात के एजिंडे को तोड़ कर लोगों ने मोदी को वोट किया तो कहा गया कि ये मोदी जात है मोदी जात से मतलब कोई जात या कोई धर्म नहीं था वो विकास की योजनाय और एजिंडे से कही ना कही प्रभावित मोदी जात थी यानि ये वो जात है जो सिर्फ और सिर्फ विकास को अपनी प्रियोरिटी में रखती है और इसी लिए हिंदुस्तान की बदलती हुई राजनीती को मौका परस्त राजनीती करने वालों को समझना होगा मास्टर स्ट्रोक यही है जाती की बात छोड़ो विकास के एजेंडे से देश को जोड़ो मास्टर स्ट्रोक में अब बात करेंगे हम गिरिराद सिंग की जिने इस बार राज्यमंत्री स्वतंत्र प्रभार से प्रमोट करके क्याबिनेट मंत्री बना दिया गया आज इसी क्याबिनेट मंत्री को खुब डाट पड़ी है और डाटा है इस देश के होम मिनिस्टर आमित शाहने कड़ी चेताव नहीं दे गिरिराद सिंग ने एक ट्वीट किया था और गठबंदन दलों के नेताओं की इफ्तार पार्टी पर सवाल उठाए थे फलाहार सिर्फ और इफ्तार ऐसी जब बाते कही गई तो उनको डाट पड़ी ऐसी बयानबाजी नहीं करनी है अगर आइंदा से की तो कड़ी कारवाई होगी ऐसी जानकारी हमें मिल रही है कहा गया अमित शाह की तरफ से लेकिन खबर सर्फ इतनी नहीं है खबर एंडिय में नितीश की नाराजगी भी है जिसकी वज़े से अमित शाह को गिरिराज को डांट लगानी पड़ी बिहार की इनहीं राजनितिक इफ़तार पार्टियों की कुछ तस्वीरों के साथ केंद्रिय पशुपालन मंत्री गिरिराज सिंग ने ट्वीट कि लिखा कितनी खूबसूरत तस्वीर होती जब इतनी ही चाहत से नवरात्री पर फलाहार का आयूजन करते और सुन्दर सुन्दर फोटो आते अपने कर्म धर्म में हम पिछड क्यों जाते हैं और दिखावे में आगे रहते हैं इस ट्वीट के साथ जो तस्वीरे थी उनमें नितीश कुमार, जीतर राम माजी, राम गिलास पासवान, उनके बेटे चिराक पासवान दिख रहे थे और एक तस्वीर में तो खुद बीजेपी के वरिश नेता और बिहार के डिप्टी सियां सुशील मोदी भी थे मोदी के शपत रहन के बाद से वैसे ही बीजेपी और जेडियू के राजनितिक रिष्टों में खटास चल रही है नितीश जादा मंतरी पत चाहते थे वेकिन बीजेपी सिर्फ एक कैबिनेट मंतरी दे रही थी इसलिए नितीश केंदर सरकार में शामिल ही नहीं वो हलाकि उनका दावा है कि सब ठीक है लेकिन सब ठीक कहा है थोड़ा सा जो गटबंधन धर्म का लिहास भाभी वो गिरिराव सिंग के ट्वीट से हट गए इस तरह का जो बयान ट्वीट किये है यह बिल्कुल ही लगता है कि मानसिक रूप से बीमार बैक्ती ही दे सकते हैं हम लोग पूजा नहीं करते हैं कि हम लोग हिंदू नहीं है इनके इसा ढोंग नहीं रस्ते हैं हम लोग टोपी भी लगाते हैं टीका भी लगाते हैं इनके जैसा नहीं है कि मंदिर बनाएंगे लेकिन तारिक नहीं बताएंगे मैं सिरी गिर्राज सिंग को परदान मंतरी जी का एक चितर भी भेज रहा हूँ जिसमें परदान मंतरी जी दुनिया की सबसे बड़ी मस्जित जो आबुधाबी में इस्तित है वहाँ के सेख जायद और इमाम के साथ बड़ी महबत के साथ पूरी मस्जिद का निरिक्षन कर रही है जेडियू को कहने का मौका मिल गया उसके नेता खुले आप गिरिराज सिंग के बहाने पूरी बीजेपी को ही निशाने पर ले रहे हैं लेकिन धर्म संकट की स्थिति राम विलास पासवां के लिए खड़ी हो गई जो गिरिराज सिंग पर सवाल सुनते ही भाग खड़े हैं अब चलिए आप क्या कोई बोलते है उसको रम कोई को राम विलास तो उठकर चल दिये लेकिन चिराग ने थोड़ी समस्दारी दिखाई गिरिराज सिंग को सर बोला और डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश की जब सरकार में शामिल सयोगी ऐसे भाग रहे हैं तो फिर अपनी पार्टी के ही मेता भला कैसे बोले बिहार बीजेपी के नेताओं के लिए भी धर्म संकट खड़ा हो गया है तो इस कार्म की तस्वीर है नितीश कुमार रामिलास बासवान की यह दिखावा कर दो केंद्र में नितीश कुमार की जेडी उने कोई भी मंसीपद नहीं लिया यह आप जानते हैं और इधर बिहार में नितीश काबिनेट का विस्तार हुआ तो बीजेपी ने अपने हिस्से की जो सीड थी उसको छोड़ दिया है तो साफ तोर पर ये बताता है कि दोनों की बीच में कुछ तो गड़बर है दोनों ही पार्टियां बहुत इत्मिनान से टिजफोर टैट की राजनिती कर रही है लेकिन फिलाल अगर आप दोनों को कंपेर करें तो बीजेपी का पलड़ा सीधे तोर पर भारी नज़र आ रहा है यही वज़ा है कि नितीश कुमार प्रेशर टाक्टिक्स कर रहे है मास्टर स्ट्रोक यही है दोनों ही पार्टियों के लिए है कि मंत्री के नाम पर खटास अब कैसे बढ़ेगा विश्वास इस देश के नए ग्रिह मंत्री आमिट शा से जुड़ूई आमिट शा ने एक जून यानि शनिवार को ग्रिह मंत्राले में अपना नया काम समाला उसी दिन जम्मू कश्मीर के राजपाल सतिपाल मलिक से उन्होंने मुलाकात की उसी दिन ये भी पता लग गया पूरे देश को कि ग्रिह मंत्री के एजिंडे में सबसे उपर प्राथमिक्ता उनकी क्या है उसके बाद कश्मीर को लेकर अमिट शा ने बहुत सारी मीटिंग्स की है और आज ये खबर हमें मिली कि ग्रिह मंत्राले ने कुछ आतंक वादियों की लिस्ट तयार की है उनके खात्मे की डेडलाइन भी जारी कर दी है लगता यही है कि ग्रिह मंत्री अमिट शा, ग्रिह मराज मंत्री जी किशन रेडी और नित्यानन ज्राइ और एनसे अजी डोबाल की टीम ने मिशन कश्मीर का फाइनल चाप्टर एकदम तयार कर लिया है देश के ग्रिह मंत्री के कुर्सी सम्हालते ही अमिट शा पूरे एक्शन मोड में है एजंडे में सबसे उपर कश्मीर है और आतनकियों की ये लिस्ट उसी एक्शन मोड का ब्लूप्रिंट है पीम मोडी ने हर मंत्राले से सौ दिन के काम का एजंडा मांगा है लेकिन अमिट शाह ने इन आतनकियों के खात्मे के लिए 30 दिन का टार्गेट सेट कर दिया है इस लिस्ट में सबसे उपर है रियाज नाइप बांदिपुरा के रहने वाले इस हिजबुल आतनकी की तलाश सुरक्षा बलों को कई सालों से है हिजबुल मुझाहिद्दीन के आतनगबादी अश्रफ खान उर्फ अश्रफ मौलवी भी सुरक्षा बलों के रिडार पर आ गया है इस रिस्क में बारमुला का हिजबुल आतनकी महराजुद्दीन भी है सैफ उल्ला मीर और फुर्फ डॉक्टर सैफ को धेर करने की तैयारी भी हो चुकी है बालाकुट से आतनकी ट्रेनिंग लेकर लोटा पुलवामा का हिजबुल कमांडर अर्शद उलहक पाकिस्तान से आया जैशे महमद का आतनकी हाफिज हुमर तालिबानी आतनकबादियों के साथ ट्रेनिंग लेकर नाटो सेना के साथ अफगानिस्तान में लड़ाई लड़ चुका जाहिद चेख अलबदर आतनकी समू का उत्तरी कश्मी डिविजिनल कमांडर जावेद उर्फैजन और आखर में एजाज एहमद हिटलिस में शामिल हो चुका है खुपी अजेंसी के एक अला अधिकारी ने बताया कि इन लोगों में जो विदेशी आतनकवादी हैं उन्हें बड़े पैसों के पैकेज पर तबाही मचाने के इरादे से भारत बुलाया जाता है यह आतनकवादी किस्तों में अपना पैसा वसूल करते हैं आतनकवादीयों को चन्नित किया गया है और साथ ही साथ अब जो है डी लिमिटेशन की बात हो रही है अन्य चीजों की बात हो रही है ग्रह मंत्री ने अपने स्टिप विभाग की जो बैठक ली है तो मुझे लगता है कि जम्मु कश्मीर एक बहुत महत्रपूर मुद्दा है और इस पे हम शी ग्रही कुछ होते हुए देखें एक जुलाई से अमरनाथ यात्रा शुरू होने बाली है और उसके पहले ग्रही मंत्रालय इन आतनकवादियों का सफाया चाहता है खुद अमिच्शाह इस मिशन पर नजर बनाए हुए है राष्ट्रिय सुरक्षा सलाकार अजी डोभाल भी इसमें शामिल है ग्री राज्यमंत्री जी किशन रिडडी भी इस मिशन का हिस्सा है सर्जिकल स्ट्राइक से लेकर एर स्ट्राइक तक की रणीती मिशा में अजी डोभाल को आप अच्छी तरह पहचानते हैं लेकिन अमिच्शाह के साथ मिशन कश्मीर में जूटे जी किशन रिडडी को जान लीजिए तेलंगाना के सिकंद्राबाद ससांसर जी किशन रिडडी मोधी मंदल के इकलौते ऐसे मंत्री थे जिनोंने शपत लेने के बाद भारत माता की जय का नारा लगाया था वारत माता की जय वारत माता की जय अमिच्शाह और जी किशन रिडडी जब पद सभालने पहुंचे थे तब भी दोनों की ट्यूनिंग उनके कपड़ों में दिख रही थी इसलिए माना जा रहा है कि ये तिकड़ी आतंग के खिलाफ लड़ाई को नरनायक मोड तक ले जाएगी अमिच्शाह जी का एक जो रेपूटेशन है वो ये है कि एक गो गेटर की है एक्सेलेंट मैनेजर की है तो वो पहले भी गुजरात में ग्रहराज्य मंत्री रह चुके हैं तो ऐसी अपेक्षा की जाती है कि जो कानून व्यवस्ता है जहों कश्मीर में वो नए ग्रह मंत्री के आने से और ज़्यादा सुझ रहेगी अमिच्षा टार्गेट को लेकर कितने सक्रिय हैं उसका अन्दाजा आप इससे लगा सकते हैं कि ग्रही मंत्री बनने के चार दिनों के भीतर वो कश्मीर के मुद्बे पर तीन बड़ी बैठके कर चुके हैं कुर्सी सभालते ही एक जून को अमिच्षा जमुकश्मीर के राज़्यपाल सत्यपाल मलिक से मिले तीन जून को आंतरिक सुरक्षा की बैठक में एनसे अजी डोभाल आईवी चीफ और रौचीफ के साथ कश्मीर पर चर्चा की और आज भी अमिच्षा ने कृह सचिव और कश्मीर डिविजन के एडिशनल सेक्रेटरी के साथ बैठत की है कुफिय अजेंसी के एक आला अधिकारी ने बताया कि कश्मीर में एक बार फिर नए सी रेसी ऑपरेशन आल आउट शुरू किया जाएगा और इसके लिए इस थान्य पुलिस समेत तमाम अजेंसियों से आतंक मचाने वालों के दोजियर मांगे गए है एक तरफ सरकार एक्शन में है तो आज एनाईय कोट ने भी आतंक को पालने वाले अलगावबादियों को बड़ा जटका दिया है कोट ने आज मसरत आलब, शबवीर शाह और दुखतरान मिल्लत की प्रमुख आसिया अंधरावी को दस दिनों के लिए फॉर्मल अरस्टिंग के इजाज़त दे दी है कश्मीर की रहा में एक और बड़ी समस्या है ये पत्थरबाद ये तस्वीर 31 मई की है जब जुमे की नमाद के बाद पत्थरबादों ने श्रिनगर में जमुकश्मीर पुलिस की गाड़ी पर न सिर्फ पत्थर बरसाए बलके सुरक्षा कर्वियों की जान लेनी की कोशिश भी की अब सरकार इन पत्थरबादों से निपटने का फ्लान भी बना रही है जो कश्मीर में सुरक्षा भलों के लिए चुनौती बन गए है ग्रेमंट्री के तौर पर अमिट शा ने बहुत सारी चुनौतीयों को पहले ही समझ और परख लिया है और सबसे बड़ी चुनौती उसमें से कश्मीर है यही वज़ा है कि अमिट शा पहले दिन से ही कश्मीर के मोर्चे पर अवल तो पहले मीटिंग कर रहे हैं और फता हासल करने की पुर्जोर कोशिश कर रहे हैं मास्टर स्ट्रोक यही है कि अगर इस सरकार में आतंका होगा हिसाब तो सरकार बनेगी काम्याब आपने अकसर सुना होगा लोगों से आपस में बातचीत करते हुए यह कहते हुए सुना होगा कि जब हम छोटे हुआ करते थे तो इतने गर्मी नहीं पड़ती थी तब हमें AC की जरूरत नहीं पड़ा करती थी लेकिन आप तो देखिए बुरा हाल है आपने भी महसूस किया होगा कि पिछले कुछ सालों में गर्मी ने दोजक जैसी स्तिती यानि नर्क जैसी स्तिती पैदा कर दी है इसके पीछे ग्लोबल वामिंग है या हमारी हरकते असली जंगलों को काड़ कर हमने कॉंक्री जंगल तयार कर लिये हैं पेडों की जगा नहीं है और जब पेड नहीं होंगे तो हवा कैसे चलेगी और जब हवा नहीं चलेगी तो बताईए गर्मी कैसे भागेगी और इसी लिए आज खासतोर पर इसी गर्मी हमारी हरकते और उससे जुड़ती हुई ग्लोबल वामिंग को लेकर एक रिपोर्ट हमने तयार की है इसमें बहुत रिसर्च लगी है आप देखिए ताकि आप समझ पाए कि कैसे बून-बून से घागर बढ़ सकती है कैसे भरेगी आप अगर तैयार हुए मैं तैयार हुई तो पूरा हिंदुस्तान और फिर पूरा का पूरा भारत समेश बाकी और देशों का काफिला कहीं भीशन गर्मी तो कहीं बारिश बाड़ और बादल भटने से तबाए एक ही मौसम की ये दो तस्वीर है हमारे ही देश की गर्मी ने सबसे ज़्यादा तांडव राजस्थान में मचाया हुआ है ये राजस्थान का कोटा शहर है जहां आजकल सुबह नहीं होती सीधे दोपहर होती है बिना मूँ और सिर ढके बाहर जाने का मतलब है जुलस जाने आज भी यहां तापमान 47 डिगरी सेल्सियस नहीं राजस्थान के बूंदी में तो सारे रेकॉर्ड टूट गए यहां तापमान 50 डिगरी के पार पहुँच गया है सडकों से गर्म लू के थपेड़े निकल रहे हैं इसलिए प्रशासन ने सडकों पर 20,000 लीटर पानी का छड़काव किया है हालात यह है कि सुभ़े 10 बचते ही इन सडकों पर सन्नाटा पसर जाता है आज बुंदी जीले में गर्मी बहुत ही ज़्यादा है तापमान 50 डिगरी के उपर जा चुका है बुंदी की सडकों पर पानी का छिड़काव किया जा रहा है यही हाल चुरू शेहर का भी है यहां कल का तापमान 50.3 डिगरी था पिशले तीन दिनों से यहां का तापमान 50 डिगरी से ज़्यादा बना हुआ है आसमान से बरस्ती आग ने सडकों पर कर्फ्यू लगा दिया है हालात यह हैं कि सडकें भी पिगल रही है राजस्तान भीशन गर्मी की चपेट में है तो उत्राखन में बारिश और बार से बुरा हाल है यह उत्राखन के अलमोडा की तस्वीर है यहां रविवार को अचानक तेज बारिश हुई बादल भटा और तेज बहाव के साथ पानी आ गया अचानक इस नदी में बाढ़ा गई गाउं की कई गौशालाएं बह गई कई जानवरों की मौद भी हो गई यह उत्राखन का रुदुर प्रियाग है यहां भी तेज बारिश के बाद बड़े बड़े ओले गिरे हैं जिससे केदारनाथ जा रहे तीर्थ याथियों की मुश्किले भी बढ़ गई तो कहीं गर्मी और कहीं बारिश का ये विरोदभास क्यों है आपने लोगों को ये कहते हुए सुना होगा कि जब हम छोटे थे तब इतनी गर्मी नहीं पड़ती थी एक लिहाथ से ये बात सही है भारतिय मौसम विभाग 1901 से मौसम के आंकड़े कठे करता है और भारत के 11 सबसे गर्म साल पिछले 15 सालों में ही रिकॉर्ड हुए है 1901 से 2018 तक औसितन तापमान में 0.6 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी हुई है आज हमारे पास कुछ और ऐसे आंकड़े हैं जो आपके होश उड़ाने वाले हैं पूरी दुनिया में हर एक व्यक्ति पर ओसेतन 422 पेड़ है जबकि भारत में एक व्यक्ति पर ओसेतन सिर्फ 28 पेड़ है चीन में 130, अमेरिका में 699 और रूस में एक व्यक्ति पर ओसेतन 4856 पेड़ है यहांकड़े बताते हैं कि पेड़ लगाने में हम भारतवासी बहुत पीछे हैं भारत चाहे तो फिलिपीन से बहुत कुछ सीख सकता है दीस्वी सदी में यहां का वनक्षेत्र सत्तर प्रतिशत से घटकर बीस फीज़दी पर सिमट गया था इसके बाद अब देश को फिर से हरा भरा बनाने के लिए सरकार को नया कानून बनाना पड़ा कानून ये है कि ग्रेजुएशन पूरा करने से पहले छात्रों के लिए कम से कम 10 पौधे लगाना अनिवार है पूरी दुनिया में ज़ादा से ज़ादा पेड लगाने की इसलिए जरूरत है क्योंकि 1000 पेड तीन दशमलव साथ टन कार्बन डाय ऑक्साइट को सोख लेते हैं और हर दिन करीब धाई टन ऑक्सिज़न देते हैं जिस तरह से हमारा urbanization हो रहा है जिस तरह से forest land का conversion हो रहा है चाहे वो farming के लिए या industrialization के लिए उसका असर state of air, state of water and state of climate पे बहुत क्लियरली दिख रहा है पेड़ों का जो average, austin count जो घटतावा नजर आ रहा है और ये सब विकास के एक larger boundary में हो रहा है उसका impact हमें देखने को बहुत गंभी रूप से दिख रहा है वैसे भारत की 24 प्रतिशत से जादा जमीन पर अभी जंगल है लेकिन ये जंगल भी लगातार कम हो रहे हैं क्योंकि हमारे शहरों में concrete के जंगलों का जाल बढ़ता जा रहा है पिछले कुछ दशकों में हमारे शहर काफी बढ़ गए हैं शहरों के हर्याली में दिनो दिन कमी आ रही है धडलने से पेड़ कट रहे हैं और इमारतें बढ़ रही है घरों में AC का इस्तमाल भी बढ़ रहा है यही वज़े है कि तापमान भी इसी रफदार के साथ बढ़ रहा है क्योंकि शहरों में जादा निर्मान की वज़े से हवा की गती कम हो जाती है और जब हवा आप तक पहुँचेगी ही नहीं तो फिर गर्मी तो लगेगी ही इसलिए बहतर है कि जादा से जादा पेड़ लगाईए और इस घर्दी को और जादा गर्म होने से बचाएए यह जो कुछ भी हम जहल रहे हैं वो हमारी अपनी कर्तूतों की वज़े से जहल रहे हैं आपने कभी यह ट्राइ किया है कोई चलती गाड़ी या चालू गाड़ी जिसमें AC चल रहा है उसके पास सिर्फ खड़े रहिएगा और उसकी हीट को बरदाश कीजेगा आप गर्मी भगाने के लिए AC का इस्तमाल करते हैं वो AC जब इस्तमाल किया जाता है तो वो गर्मी बढ़ारे में, Global Warming में और ज्यादा योगदान देता है तो कुल मिलाकर आप गर्मी भगाने के लिए AC का इस्तिमाल कर रहे हैं AC गर्मी बढ़ाने का काम कर रहा है गर्मी भगाने का काम कर रहा है ये एक कूचक्र है विश्य सर्कल है जिसमें हम फस गये हैं और इसी लिए Master Stroke आपके लिए है हमारे लिए गर्मी से तभी निजात पाएंगे जब आप अपनी आदत में सुधार कर पाएंगे